हुआ है नमस्कार दोस्तो ऽागत आपका हमारी इस यूटुब CHAINNEL में आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं अलगख वैल्यूस के बारे में अधाइब साफ वैल्यूस जब हम वैल्यूईन करते हैं तो गलग टर्म्स आपको देखने को मिलते हैं उन्हीं को हम ब्रीफली डिसकस करने वाले इस वीडियो में और जानेंगे हर एक वेल्यू का मतलब क्या होता है ठीक है तो सबसे पहले हम जानते हैं टाइप सब फैल्ल्यू तो वेरियस टाइप सब देखिए सबसे पहले मार्केट बाद में बुक वैल्यू देन सेलवेज वैल्यू स्क्रैप वैल्यू डिस्ट्रेस्ट वैल्यू और सेंटेमेंटल वैल्यू तो यह छे टाइप से वैल्यू की अब इनका मतलब क्या होता है वह हम वन बाई वन देखेंगे जैसी कि सबसे पहले हैं मार्केट वैल्यू किसी भी property की open market current open market में जो particular price होगी वो होगी अपकी market value ठीक है और यह जो market value है यह time to time defer करती रहेगी जैसे ही demand और supply में changes होते जाएंगे ठीक है तो यह इसका मतलब है कि अगर आप market में जाएंगे किसी property की value चेक करेंगे उस time में जो value उस property की होगी वो उसकी market value कहलाएगी अब इसके बाद में और भी चीज़ें हम देखेंगे लेकिन इससे पहले एक और point देख लेजे कि market value जह है वो उसमें changes आपको time to time देखने को मिलेगे इसके reasons क्या होगे जैसे कि changes in industry हो सकता है कोई trend change हो गया fashion change हो गया या फिर material की cost और लेबर की cost में अगर changes हो गए तो उस particular property की जो value है वो change होती रहेगी तो market value भी time to time change हो जाएगी अब इसके बाद में मैं आप लोगों को बताऊंगा book value के बारे में अब book value का मतलब क्या होता है original cost में से आपको amount of depreciation minus करना है at a particular year particular year क्यों बोल रहा हूं देखो हर year by year क्या होता है एक depreciation amount आपके original cost में से deduct करना होता है मतलब जैसे आपके building की age बड़ेगी वैसे उसका life span कम होते जाएगा तो life span जैसे कम होते जाएगा तो उसकी जो age है उसकी जो price है उसमें आपको deduction देखने को मिलेगा ठीक है तो वो deduction मतलब होता है आपका depreciation अब उस amount of depreciation को आपको आपके original cost में से deduct करना है और डिदक करने के बाद आपको जो amount मिलेगी वह होगी आपकी book value ठीक है उसे हम बोलेंगे book value और वह particular year में जो भी amount of depreciation है उसको आपको deduct करना है और deduct करने के बाद जो value मिलेगी उस particular year की book value आपको वो कहलाएंगी ठीक है अब यह जो book value है यह totally depend करती है amount of depreciation के उपर और यह amount of depreciation gradually year by year इसमें आपको reduction year by year आपको इसमें reduction करते जाना है ठीक है अब इसके बाद में next value देखेंगे वो है आपकी salvage value अब salvage value का मतलब क्या होता है किसी भी property की या फिर building की कोई भी property हो उसकी एक life span है उस life span के बाद में वो जो property है वो एक condition में un economical बन जाता है तो हम उसको बेचते हैं ठीक है हम उसको sold करते हैं और उसको कोई और जो इंसान है वो उसको purchase करता है वो purchase किसी और purpose के लिए भी कर सकता है लेकिन purchase करते वक्त उसने जो amount आपको दिया है उस ने जो उस property की value आपको दिये है वो होगी उस property की salvage value उस property की salvage value ठीक है तो यह complete value आप original cost नहीं है यह at the end of life span of that property उसको sold करने के बाद आपको जो value एंड में मिलेगी वो होगी अपकी salvage value अब salvage value के बाद में next है scrap value अब scrap value का मतलब क्या होता है scrap value मतलब जो dismantle materials हो दे मतलब पूरी property को अपने destroy करने के बाद जो उसमें materials बचे हैं जो भी हो सकता है मतलब concrete materials steel materials तो उसके बेचने के बाद ठीक है उसके बेचने के बाद आपको जो भी amount मिलेगी वो होगी आपकी scrap value ठीक है जैसे कि यहापर मैंने example आपको बताया कि अगर building की life span ओहर हो जाती है उसका utility period हो जाता है उसको dismantle किया जाता है और dismantle करने के बाद जो भी steel वहाँ पर बचेगा bricks बचेगी या पर timber है उसकी एक certain amount आपको sell करने के बाद मिलेगी वही जो amount है आपका scrap value कहलेगा उस building का ठीक है वही आपकी scrap value होगी अब scrap value के बाद हम next देखेंगे distressed value अब distressed value क्या होता है कोई भी एक property है जिसे वो sold करना चाता है एक अपनी property को sold करना चाता है लेकिन किसी कारण जो actual price है उस property की उससे कम price में वो अपनी property को sell कर देता है और वो जो selling price होती है वो उसकी होती है उसे हम कहलाते है distressed value ठीक है वो जो value उसने sold करने के बाद उसको मिली वो होती है distressed value अब ऐसा किन condition में होता है तो जैसे कि अगर war या फिर earthquake जोने तो उसका जो fear होता है कि और क्यों को जैसे कुछ हो जाएगा तो उस वो क्या करता है कम से कम amount में अपनी property जो है कम amount में आपनी जो property है उसको बेज कर चला जाता है तो वो value जो होगी वो होगी distressed value और भी reasons हो सकते जैसे कि कोई financial difficulty है owner की जिसके उस प्रॉपर्टी को कम amount में बेचना पड़ा तो उससे बोलते हैं distressed value ठीके अब इसके बाद में last one हम देखेंगे sentimental value तो sentimental value क्या होता है तो किसी भी property को actual जो उसकी selling price है उस price से ज्यादा amount में अगर sell किया जाता है ठीके मतलब अगर कोई इंसान interested है किसी property को purchase करने के लिए और उसका owner उस property को due to the sentiments just नहीं करना चाता लेकिन जो buyer है वो उसे extra amount क्या करेगा offer करेगा और उस amount को अगर वो accept कर लेता है और उसे वो बेच देता है तो वो होगी आपकी sentimental value ठीके वो होगी आपकी sentimental value तो यही अलग-अलग values की terms हम इस वीडियो में देखने वाले थे अगर आपको इन सभी values में कोई doubt है तो नीचे comment section में जरूर बताना आज की वीडियो में बस इतना ही मिलता हूं next वीडियो में झाल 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 झाल